नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हो? उम्मीद है आप सभी अच्छे और अपनी पढ़ाई भी अच्छे से कर रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी मैथ्स की वर्कशीट, जिस जो है 118 नंबर की, और ये आपको कब मिलेगी? आपको मिलेगी 26 नवंबर 2021 को। ठीक है, आपको वर्कशीट शुरू करने से पहले आपकी क्लास, आपका सेक्शन, आपका नाम और आपके टीचर का नाम लिखना, उसके बाद ये वर्कशीट शुरू कर देनी। तो आइए शुरू करते हैं ये वर्कशीट। कार्ड का खेल। बच्चों, आपको बांसुरी वाले के कार्ड याद है ना? आपको याद है ना कि वो चूहे पकड़ रहा था तो उसने कार्ड्स के उससे बनाकर दिखाया था कि कितने चूहे उसने पकड़ लिए। एक दिन संध्या और ललित भी उसी तरह के कार्ड बनाकर खेल रहे थे। कभी वे एक दूसरे को कुछ कार्ड दिखाकर उन उनसे बनी संख्या बता बताने को कहते, तो कभी कोई संख्या बोलकर उसके लिए कार्ड दिखाने को कहते। क्या आप इस खेल में उन दोनों की मदद करेंगे? बिल्कुल करेंगे। उसमें किस तरीके के कार्ड बनाए थे? दस दस के कुछ कार्ड बनाए थे और वन वन के कुछ कार्ड बनाए थे। दस के जो कार्ड बनाए थे उसे उसने इन स्क्वायर से दिखाया था और जो वन वन के कार्ड थे वो ट्रायंगल से दिखाए थे। ठीक है, सॉरी, चलिए हम भी देखते हैं। बिल्कुल मदद करेंगे, क्यों नहीं मदद करेंगे ना। पहला प्रश्न है, दिए गए कार्ड के लिए संख्या बताइए। अब ये जो दिए गए कार्ड हैं यानी कि दस, बी, दस, दस और एक, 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 तो आप समझ लीजिए दस दस के कितने हैं, तीन है यानी कि तीस, और वन वन कितने हैं, एक दो तीन चार यानी कि चार, तो कितने हो गए थर्टी फोर। तो इसका सही उत्तर कितना होगा, थर्टी फोर। आगे है दिए गए कार्ड के लिए संख्या बताइए, इसके लिए भी संख्या बतानी है। अब इधर देख लीजिए टेन टेन कितने हैं, one two three four five six, दस बीस तीस चालीस पचास साठ, यानी ये सिक्सटी है। और वन कितना है, वन टू टू है, तो कितने नंबर बन जाएंगे, सिक्सटी टू। ठीक है, अब आगे देखते हैं क्या है। दिखाई गई संख्या के लिए कार्ड बताइए। दिखाई गई संख्या का मतलब है ये हमारा लिखा है सेवेंटी फाइव। सेवेंटी फाइव का मतलब है कि सेवेंटी प्लस फाइव, यानी कि टेन टेन के कितने ग्रुप्स बनेंगे, इसमें टेन ग्रुप्स बनेंगे, यानी कि ten plus ten plus ten plus ten plus ten plus ten, कितने हुए हमारे टेन, और एक और प्लस टेन आएगा, प्लस टेन, और फाइव फाइव के वन आएंगे, यानी कि one plus one plus one plus one plus one. अब हमें इसमें ये देखना है कि ऐसे कौन सा ग्रुप है जिसमें सेवन तो टेन स्क्वायर हो और जो फाइव है वो वन वन हो। चलिए काउंट करते हैं, one two three four five, इसमें तो फाइव ही है, इसमें नहीं है।
वन, टू, थ्री, फोर, इसमें फोर ही है, इसमें भी नहीं है। इसमें देखें, one, two, three, four, five, six, seven, इसमें सेवन, टेन तो हैं। अब वन कितने हैं? One, two, three, four, five five, one भी है, पर हम आखिरी भी देख लेते हैं ना। इसमें देखो टेन कितने हैं? One, two, three, four, five, और वन कितने हैं? One, two, three, four, five, six, seven. नहीं, हमें तो कितने टेन चाहिए थे? हमें जो टेन है वो सेवन चाहिए थे और फाइव जो है वो फाइव ही चाहिए थे। तो इसका आंसर थर्ड वाला है। दिखाई गई संख्या के लिए कार्ड बताइए, यानी कि ये कितना लिखा है? ट्वेंटी प्लस एट, यानी कि टेन टेन के हमारे पास टू होने चाहिए और एट एट के वन वन के एट होने चाहिए, है ना। अब देखते हैं ऐसा कौन सा नंबर है जिसमें टेन टेन के तो दो ही हैं और वन वन के एट हैं। इसमें देखो वन टू टेन के तो टू मिल गए, one two three four five six seven eight, eight इसके भी मिल गए हैं, यानी कि हमारे पास ये नंबर तो आ गया। अगला देखें, वन टू थ्री, वन के तो थ्री हैं और टेन के टू ही हैं। यहाँ पर टेन के टू हैं, वन के कितने हैं? One two three four five six हैं, गलत हो गया, यहाँ पे टेन के थ्री है, तो इसका करेक्ट आंसर फर्स्ट वाला है। ठीक है, तो इस तरीके से हमें ये दोनों सॉल्व करने हैं। अब आगे देखते हैं क्या है ये प्रश्न। खेलने के बाद मम्मी ने उन्हें कुछ मटर छीलने को दिए। मटर छीलने के बाद उन दोनों ने दानों को गिना। ललित के पास पच्चीस दाने थे और संध्या के पास छत्तीस दाने थे। दोनों ने वे दाने एक कटोरी में डाल दिए। बताइए अब कटोरी में कितने दाने हैं? तो ये हम इस तरीके से करेंगे। देखिए ललित के पास कितने दाने थे? ललित के दाने कितने थे? पच्चीस। और संध्या के दाने छत्तीस। तो अब इन दोनों को हम कर देंगे प्लस। प्लस मैं दूसरे कलर से करती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। पच्चीस प्लस छब्बीस, तो प्लस करेंगे तो सिक्स प्लस फाइव इलेवन, एक हासिल, तीन दो पाँच और एक छः, यानी कि सिक्सटी वन। टोटल कितने दाने हो गए? सिक्सटी वन दाने हो गए। ठीक है, तो उम्मीद है ये वर्कशीट आपको समझ आई होगी। अगर आपको समझ आई है, अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट करिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।